इस वीडियो मैं आपको railway की तरफ से एक new vacancy है जिसके बारे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ जिसमें कि आपको J-Level की आपको jobs देखने के लिए बिल रहे हैं जिसमें diploma वाले भी एप्लाइ कर सकते हैं बी बीटेक वाले भी एप्लाइ कर सकते हैं और अगर आप वाले जो भी सारी vacancy आती रहती है इस channel के मादम से आपको मिलती रहती है और comment section में जो भी आपका branch हो कौन ब्राइब डिप्लोमा की हैं कौन ब्राइब बीटेक हैं कौन से आइटिये की हैं जरूर से बताएगा ताकि आने वाले vacancy आपसे relevant आपको देखने के लिए मिलेगी बहुत सारे ऐसे अपडेट आती इनका मैं वीडियो नहीं बना पता आपको में टेलिक्राम या वाट्सअप ग्रूप में देखने के लिए मिल जाती है तो उसका जो लिंक है वीडियो के description या comment section के pinned comment में दिया गया है वहाँ से जरूर से join हो करके रहिएगा चली वीडियो क स्टार्ट करते हैं देख सकते हैं यह इसका official notification है और यह जो notification आ डियावे ministry of railway के तरफ से आ डिया government of India RITS Limited Rail India Technical Economic Service Limited के तरफ से यह PSU है largest PSU है जो की railway के अंदर में आती है railway की काम करती है इसके तरफ सब भी vacancy देखने के लिए मिल देखने के लिए जिसमें कि आपको यहाँ पर लिए मिल जागा वीडियो के description में भी link दिया है वहाँ से भी आप इसको download कर सकते हैं तो पहले वीडियो को देख लिए समझ लिए और उसके बाद अगर आप इसमें इंट्रेस्ट होंगे तो ज़रूर से इसको apply कर लिजेगा चलिए डिटेल में डिसकस करते हैं और सभी कु इसके बाद यहाँ पर आपको junior design engineer HVAC में junior design engineer external works में उसके बाद यहाँ पर आपको CAD में है जिसमें ड्रोगेस्ट में या आर्किटेक्चर है इसके बाद यहाँ पर आपको CAD ड्रोगेस्ट में इलेक्ट्रिकल में है उसके बाद ड्रोगेस्ट में यहाँ पर HVAC में उसके बाद करते हैं इसके लिए क्या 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 क्वालिफिकेशन यहाँ पर रखी गए तो देख सकते हैं junior design engineer का जो पोस्ट है इसमें graduate engineer in civil engineering में अगर आप लोक कर रखें विर्ट तो आप यहाँ पर अप्लाय कर पर पाएंगे उसके बाद यहां पर जो इलैक्ट्रिकल पोस्ट है उस उसमें अगर आप भी बीटे कर रखेंगे अजिप्लों मृ एक्शुम्न कर सकते हैं यहाँ पर आप लोग डुप डिप्लोमा या आईटिया अगर आप लोग कर रखे होंगे सिभिल ब्रांच में तो यहां पर अपलाई कर सकते हैं उसके पर डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजिनेरिंग और डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल या मिक्निकल में कर रखें तो इसमें अपलाई कर सकते हैं और य यहाँ पर diploma या ITI, drug instrument या civil में दिया गया है, इन case अगर आपका जो branch है इसमें नहीं होगा, तो आप comment section में बताएगा कि कौन से branch आप diploma की हैं, कौन से branch आप BVT की हैं, या कौन से trade से ITI की हैं, ताकि आने वाले जो vacancies होंगी आप से relevant आपको देखने के लिए मिलेगी देख सकते हैं इसके लिए जो अच्छी खासी यहां पर आपको CTC या पेसकेल देखने के लिए यहां पर आपको CTC मिलने वाले जिसकी यहां पर पेसकेल 20,000 से लेकरके 66,000 के बीच में रहने वाली बात करें इसकी सेलेक्शन प्रोसेस की तो इसकी जो सेलेक्शन प्रोसेस है इंटर्वियू और एक्सपिरियंस के अधार पर होने वाली हैं तो अगर आप फ्रेसर कंडिडेट हैं इसमें फ्रेसर कंडिडेट में कुछ न कुछ एक्सपिरियंस यहां पर मांगा गया फ्रेसर कंडिडेट एपलाई नहीं कर सकते हैं एक्सपिरियंस के तोर पर यहां प के लिए job switch कर सकते हैं नेचर अपीडर तो ये भी आपको contract basic पर है initially जो कि अगर ये extend भी किया जा सकता है उसके आद sell-d के बारे मता दिया application fee में कोई भी नहीं रखा गया application fee यहाँ पर नील है आप free of cost में आप इसको apply कर सकते है apply कैसे करना है तो video के description में आपको link मिल जागा उस link पर click करके आप इसको apply कर सकते हैं जो भी post के लिए apply कर रहे हैं उसका जो vacancy का post code है ओ देख लीजेगा और उसके बाद apply करते time आपको जरूरी पड़ेगा उसको यह सभी documents required है तो यह सभी का जो list है PDF में दिया गया इस PDF को download करने के लिए video के description में लिंक है या टिलिग्राम WhatsApp पर से आप इसको download कर सकते हैं यह जो है आपका interview का जो venue है यहां पर दिया गया आपकी जो interview है यहां पर conduct होगी यहां पर चेन्ने का address दिया गया बात करें इसकी important date की तो यहां पर दिख सकते हैं दो नौ से ले करके दस नो के बीच में आप registration कर सकते हैं लास्ट इसकी दस सेप्टेमबर रहने वाले तो दो तीन दिन टाइम है बहुत इसमें कम टाइम दिया जाता है तो आप इसमें अपला कर सकते हैं उसके आप पर आपका जो भी information था मैंने आपको बता दिया फिर भी अगर आपके मन में कोई confusion.query अगर रह गया होगा तो नीचे comment करके पूछ सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए सुक्रिया और thank you वीडियो को जरूर से like से subscribe कर दिजेगा